हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे कि सेक्स के दौरान दर्द होने का क्या कारण है और कैसे उसको डील किया जा सकता है और कौन से ऐसे नॉर्मल नेचुरल मेथड्स हैं जिनके द्वारा हम इस प्रॉब्लम को डील कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम इस प्रॉब्लम को बहुत ज़्यादा नेगलेक्ट करते हैं, डिस्कस नहीं करते, काउंसलर से या डॉक्टर से या किसी से बात नहीं करते और इस प्रॉब्लम को डील करने का कोई साइंटिफिक तरीका भी हम नहीं आ, समझने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे इफ़ बट मिथ्स रहते हैं और लोग बहुत ज़्यादा कंटिन्यू करते हैं इस पेन के साथ और उससे प्रॉब्लम ये होती है कि रिलेशनशिप में एक कन्फ्लिक्ट, एक कंस्ट्रेन पैदा होता है, रिलेशनशिप में एक जो स्मूथनेस है, जो हैप्पीनेस है वो ग्रेजुअली चली जाती है। और आप कल्पना करिए कि यदि सेक्स के दौरान किसी को दर्द है, पेन है, डिस्कम्फर्ट है, तो वो इंसान सेक्स में कंसंट्रेट नहीं कर सकता, नहीं फोकस कर सकता। और फिर डिस्चार्ज की बात और ऑर्गाज्म की बात या सिक्रीशन की बात तो आप भूल जाइए, क्योंकि जब किसी भी इंसान को दर्द होता है तो उसका पूरा फोकस उसके पेन पे होता है और ड्यू टू द पेन की जो सीवियरिटी है वो उसे परेशान करती है और बहुत सारे क्वेश्चन मार्क एक इंसान अपने ऊपर लगा लेता है। बहुत फीमेल्स को हमने देखा है वो उनको लगता है कि वो इनकम्प्लीट हैं, वो कंप्लीट फीमेल नहीं है, उनमें कोई सिक्रीशन नहीं है, कोई हार्मोन्स की कमी है या कुछ और प्रॉब्लम है और उससे एक हीन भावना डेवलप होती है अननेसेसरी। लेकिन ये समस्या तो है, लेकिन समस्या ये इस तरह की नहीं है कि इसको डील नहीं किया जा सकता। इसको डील किया जा सकता है, इसको समझा जा सकता है, इसके कॉज को जाना जा सकता है और इसका एक साइंटिफिक सॉल्यूशन भी है। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले कि ऐसे कौन से कारण हैं जिसके कारण आ, सेक्स के दौरान किसी को दर्द हो सकता है और वो PAINFUL SEX का जो सबसे बड़ा फंडामेंटल कॉज है उसको पहले आप समझिए। सबसे पहले है कि यदि बहुत ज़्यादा हार्मोनल इम्बैलेंस है तो भी इस तरह की चीज़ें देखी जाती हैं, क्योंकि बहुत सारी फीमेल्स को हार्मोन्स के सिक्रीशन में बहुत ज़्यादा ट्रिगर होने के कारण इन्फ्लामेशन आ जाती है पीआईडी रीजन में, और पीआईडी रीजन में इन्फ्लामेशन आने के कारण भी आपको सेक्स के दौरान पेन होगा। एक रीज़न। दूसरा रीज़न है कि जो इन्फ्लामेशन है उसके साथ साथ कई बारी एक फियर देखा जाता है, क्योंकि कई बारी देखा ये जाता है कि एक दो बार दर्द आ जाता है जब सेक्सुअल इंटरकोर्स स्टार्ट करते हैं या सेक्सुअल लाइफ लोग स्टार्ट करते हैं, तो शुरू में दो चार बार दर्द आना ये बहुत कॉमन है, लेकिन ये टाइम बीइंग खुद सेटल्ड हो जाता है। लेकिन कई बार ये देखा जाता है कि इतना तेज़ दर्द आता है जब ये सब कुछ स्टार्ट होता है तो वो मेमोरी, वो थॉट वो रह जाता है फीमेल के दिमाग में और वो बार बार एक फियर साइकोसिस का रूप ले लेता है। और कई बार फिज़िकली उतना पेन नहीं होता जितना कि इंसान मेंटली ट्रॉमा में होता है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में और फियर में होता है। तो ये एक मानसिक समस्या भी कई बार बन जाती है। इसके लिए COUNSELING की ज़रूरत है, फिजिशियन से या गाइनिस गायन गायनाकोलॉजिस्ट से मिलने की ज़रूरत है।
उसमें एक अल्ट्रासाउंड करके देखा जा सकता है या फिजिकल एग्जामिनेशन के द्वारा भी गाइनी या फिजिशियन समझ सकते हैं, या फिर जो सिम्टम्स है उसके आधार पे भी एक डायग्नोसिस बन सकता है कि भाई ये पेन है और इसका ये कारण है और इसको फिर डील करने का ये एक तरीका होगा। वेजाइनल हार्डनेस, स्टिफनेस, ये एक बहुत बड़ा कारण है दर्द का। दूसरे लेवल पे है कि ड्राइनेस बहुत रहता है कुछ फीमेल्स को, वो एक बहुत बड़ा कारण है। और देखा जाता है कुछ फीमेल्स में कि मस्को मस्कुलर जो डिसीज़ होती हैं या फिर जॉइंट से इन्फ्लामेशन वाली जो डिसीज़ होती हैं लाइक आर्थराइटिस, इन्फ्लामेटरी आर्थराइटिस, इसमें भी कई बार पेन होता है। और पीसीओडी, पीसीओएस, इसमें भी कुछ फीमेल्स को पेन होता है। फिर हाइपोथायरॉयडिज्म और sexually transmitted डिसीज़, इसके साथ साथ यूटीआई में यदि यूटीआई लंबे समय तक रहे तो भी कई बार देखा जाता है कि vagina का जो इंटरनल पार्ट है उसमें पूरा स्वेलिंग आ जाती है, स्टिफनेस हो जाती है। तो दो से तीन इसके हिस्से हैं, इसको ऐसे समझेंगे। एक infection वाला पार्ट है, infection ना हो लाइक एसटीडी या यूटीआई। दूसरा पार्ट इन्फ्लामेशन वाला पार्ट है, इन्फ्लामेशन ना हो due to any other reason. तीसरा पार्ट है ड्राइनेस, यदि ड्राइनेस है तो उसको भी डील किया जाएगा। तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन इसका केवल ये है कि आप सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए तब जाएं जब vagina कंप्लीटली वेट हो। इसका मतलब है कि आपको फोर प्ले को थोड़ा सा लंबा करना होगा, जिससे कि इंसान मेंटली प्रिपेयर होगा, फिजिकली प्रिपेयर होगा और जो बॉडी है, जो मसल्स हैं वो आ, मतलब तैयार हो जाती हैं, उससे एक्सपेंड होनी वो स्टार्ट हो जाती है, तो फिर सेक्स थोड़ा सा पेनफुल नहीं रहेगा। दूसरे लेवल पे यदि ड्राइनेस है, स्टिफनेस है, स्टिफनेस के लिए, इन्फ्लामेशन के लिए ठंडे गर्म पानी की सिकाई, स्विच बाथ के दौरान हल्के गर्म पानी में बैठ सकते हैं और आ, मसाज, मसाज से बहुत हेल्प मिलेगी। ये चीज़ें हैं। और एक है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में रोटेशन, दोनों लेग्स को एक साथ जोड़ के रोटेशन करना है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, और अपवर्ड और फॉर बैकवर्ड उनको और 90 डिग्री पे लेके जाना है। तो ये एक्सरसाइज भी काफ़ी हेल्पफुल रहती है। जो लेग की स्ट्रेचिंग है that is also very helpful. लेकिन ये सारे मेथड हैं, ये आपको काम करना पड़ेगा जिससे कि जो आ, सेक्स है वो पेनफुल नहीं रहेगा, नॉर्मली एग्जीक्यूट होगा और सारी चीज़ें धीरे धीरे नॉर्मली ठीक हो जाएंगी। लेकिन फिर भी यदि कोई आपको पेन कंटिन्यूस रहता है और आपकी जो केमिस्ट्री है, आपकी जो सेक्सुअल लाइफ है, उस कारण आप डिस्टर्ब है, परेशानी है, तो डेफिनेटली एक एग्जामिनेशन की ज़रूरत है। तो आप एक बार डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। यदि ये टिप्स अपना के आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो इट्स वेरी गुड. यदि फिर भी कोई प्रॉब्लम बनी रहती है तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। Thank you very much and take care yourself.